Hello students, good morning. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बच्चों, स्वागत है आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों, आज हम सभी सॉल्व करेंगे हमारे subject art and craft week 22 class first की Worksheet. टॉपिक है बच्चों चेरी। तो बच्चों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, रेड बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बच्चों, फर्स्ट है follow the steps given below carefully to draw beautiful cherries. अब बच्चों देखिए, आप सभी को यहाँ पे चेरी ड्रॉ करना है। बच्चों, आपको कुछ स्टेप्स यहाँ दिए गए हैं। तो देखिए बच्चों, आप सभी ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा कि किस तरह से आप सभी को चेरी बनानी है। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से आप सभी को चेरी बनानी है और इसमें सुंदर सा रेड कलर करके कंप्लीट करना है। नेक्स्ट बच्चों, making objects using clay. Clay यानी बच्चों मिट्टी को यूज़ प्रयोग करके और कुछ आपको ऑब्जेक्ट्स बनाना है। Make a few objects with clay. Activity for celebration on the occasion of 75 years of independence of India. तो बच्चों देखिए, आप सभी को पता है इंडिपेंडेंस डे फिफ्टीन अगस्त को हर आ, साल हम सेलिब्रेट करते हैं। तो बच्चों, हमें क्या एक्टिविटी दी गई है? Draw the picture given below. और बच्चों, आप सभी को पता है कि ये पिक्चर जो है वो किसकी है? इंडिया गेट की। तो बच्चों, ये पिक्चर आप सभी को कॉपी में ड्रॉ करके कलर करना है। नेक्स्ट बच्चों, संस्कारशाला। This earth is dying because mankind is destroying it. बच्चों देखिए यहाँ पे बोला गया है कि जो हमारी पृथ्वी है वो नष्ट होती जा रही है, मर रही है, क्योंकि जो मानव जाति है वो इसे ख़त्म कर रही है। But if the earth dies you die too. लेकिन बोला गया है कि अगर हमारी जो पृथ्वी है वो ख़त्म हो रही है तो हम भी ख़त्म होते जा रहे हैं, नष्ट होते जा रहे हैं। Food and drink, colourful fruit and food item like dates, jaggery, patti, revdi, gajak, fenugreek vegetable, rajma and rice etcetera. ये सभी आपको बच्चों खाने में इंक्लूड करना है। Activity, make a time table for the task that you do throughout the day. बच्चों, आप सभी को एक टाइम टेबल बनाना है कि पूरे दिन में आपने क्या-क्या किया या आपको क्या-क्या करना है। Daily routine, sorry game mind mapping. Game आपको माइंड मैपिंग खेलना है। Daily routine, include the following habit in your daily routine. Begin your day by greeting your parents, brush your teeth twice a day, take a bath daily.
Drink plenty of water and eat a balanced diet. Avoid touching your face and wash your hands frequently. Complete your homework on time. Next बच्चों, पानी से पैदा होने वाली बीमारियां जैसे डेंगू, मलेरिया और चिकनगुनिया आदि से बचने का एक ही उपाय, मच्छर पैदा ना होने दें। तो देखिए बच्चों, आप सभी को पता है कि जहाँ पानी होगा वहाँ मच्छर पैदा होंगे और मच्छर पैदा होंगे तो वो हमें काट खाएंगे और उनके काट खाने से हमें मलेरिया, चिकनगुनिया, डेंगू जैसी बीमारियाँ हो सकती है। तो बच्चों, इन सब से बचने का क्या उपाय है? इसके लिए हमें करना चाहिए, सप्ताह में एक बार कूलर को साफ़ करके सुखाएं या उसमें एक बड़ा चम्मच टेमीफोस या डीजल या पेट्रोल का डालें। पानी की टंकियां व होदियों के ढक्कन हमेशा बंद रखें। टूटे फूटे बर्तन, टायर इत्यादि खुले में ना रखें। इनमें पानी, बरसात का पानी भर सकता है और मच्छर पैदा होते हैं। घर के आसपास पानी इकट्ठा ना होने दें। चिड़ियों के पानी के बर्तन, मनी प्लांट, फ्रिज की डिफ्रॉस्ट ट्रे, फेंगशुई पौधे का पानी इत्यादि प्रतिदिन एक बार अवश्य बदलें। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से आप सभी को अपनी WORKSHEET को हल करना है। आई होप बच्चों आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों, अगर आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप सभी लाइक बटन दबा करके वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर लिखकर बताएं कि आप सभी को मेरा वीडियो कैसा लगा। और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से जाइए रेड बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thanks for watching the video. Have a nice day students.